हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे नाम की पहचान, यानी संज्ञा। बच्चों, हमारे सामने एक चित्र दिया गया है। हम इसकी सहायता से संज्ञा को जानने का प्रयास करते हैं। जैसे इस चित्र को ध्यान से देखकर बताइए कि आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ आपको घर, चिड़िया, पेड़, पानी, माली, मेज, कुर्सी तथा फूल दिखाई दे रहे हैं। तो बच्चों, आपने देखा कि ये सभी किसी न किसी के नाम हैं। जैसे व्यक्ति का नाम क्या है? माली। प्राणी का नाम चिड़िया। वस्तु का नाम है मेज, कुर्सी, पानी, पेड़, फूल। और स्थान का नाम घर। आइए संज्ञा की परिभाषा जान लें। जो शब्द किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु अथवा स्थान का नाम बताते हैं, संज्ञा कहलाते हैं। नामों का वर्गीकरण यानी संज्ञा के भेद। बच्चों, संज्ञा के नामों को सरलता से समझने के लिए इसे तीन वर्गों में बांटा गया है। अर्थात संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। अब एक एक कर कर हम इसे समझते हैं। पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो किसे कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा? वे नाम जो किसी एक व्यक्ति, एक स्थान या एक वस्तु के लिए प्रयोग किए जाते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हिमालय, रामायण, महात्मा गांधी, ताजमहल, ये किसी विशेष का नाम है। हिमालय एक ही पर्वत का नाम है, रामायण एक ही पुस्तक का नाम है, महात्मा गांधी एक ही व्यक्ति का नाम है और ताजमहल भी एक ही है। तो ये क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। और दूसरा है अब जातिवाचक संज्ञा। किसी पूरी जाति या समूह का ज्ञान कराने वाले सभी शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे कि लड़की, चिड़िया, गाय, पेड़। यहाँ लड़की का नाम दिया होता या तो सोनाली, गीता ऐसा कहा गया होता तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा होता। लेकिन लड़की बोला गया तो लड़कियां तो बहुत होती हैं, तो जातिवाचक। चिड़िया में भी किसी का नाम नहीं है, गाय में भी किसी का नाम नहीं है, पेड़ का भी किसी का नाम नहीं है। पेड़ का नाम भी होता ना पीपल, बरगद, तो ये व्यक्तिवाचक होता, लेकिन पेड़ बोला गया है तो जातिवाचक संज्ञा है। अब तीसरा है भाववाचक संज्ञा। ऐसे नाम जिन्हें केवल महसूस किया जाता है, महसूस किया जाता है वो भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे कि उदासी, खुशी, लड़ाई, हरियाली, इसमें किसी का नाम नहीं है, फीलिंग्स हैं बस। तो ये क्या है? भाव है हमारे, तो भाववाचक संज्ञा।
इसके अलावा भी विभिन्न संज्ञा शब्दों को जानना आपके लिए आवश्यक है। आइए अन्य संज्ञा शब्द जानें। जैसे दिनों के नाम, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, सब संज्ञा है। महीनों के नाम, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये सब संज्ञा है। शहरों के नाम, मेरठ, दिल्ली, आगरा। नदियों के नाम भी होते हैं, गंगा, यमुना, सरस्वती, अलकनंदा, मंदाकिनी। पहाड़ों के नाम, हिमालय, विंध्याचल, अरावली। यातायात के साधनों के भी नाम होते हैं, सबका नाम होता है, रेल, कार, बस। खाने की चीज़ों के नाम जैसे रोटी, चावल, दाल, कढ़ी। मनोभावों के नाम जैसे उदासी, खुशी, गर्मी, ठंडक, गरीबी, ये सब क्या है? संज्ञा है। आइए ध्यान देने योग्य बातें हैं, वो भी जान लेते हैं। संसार में सभी का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है और नाम वाले सभी शब्द संज्ञा कहलाते हैं। संज्ञा के नामों को सरलता से समझने के लिए इसे तीन वर्गों में बांटा गया है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक एवं भाववाचक। दिनों, महीनों, शहरों, नदियों, पहाड़ों, यातायात के साधनों, खाने की वस्तुओं एवं मनोभावों के नाम भी संज्ञा कहलाते हैं। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप समझ गए होंगे अच्छे से संज्ञा और उसके भेद क्या होते हैं। अब आप भी इन्हें लिखने और समझने का प्रयास कीजिए। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।